कि अब शिच्चकों की विविन मांगों को लेकर के दर्ने को हम दे रहे हैं थर्डगेट ट्रांसफर डीपी सी को लेकर के और पुरानी पैंसन इसकिम की योजना है उसको यह थावत रखने की तो मांग उसको लेकर के यह दर्ना है सुवए नो बजे से लेकर के साढ़े पांच बजे तक यह दर्ना उपकंड कार्याला बाडी के सामने रहे हैं थर्डगेट ट्रांसफर बहुत बड़ा मुद्दा है राइस्तान सिचक संग एकिकरत ने थड़गे ट्रांसफर को लेकर के बहुत आंदोलन किये सब्सक्राइब इसमारक से लेकर के सड़कों पर आंदोलन किये लेकिन सरकार ने मानी नहीं पिछली जो कॉंगरेस सरकार थी उसमें भी कई वार धरने दिये गए थे और सरकार ने जो बातें नहीं मानी उसी का परणाम है कि सरकार बदल गई और आज राइस्तान में भरती जनता पर्टी की सरकार है सरकार ना थर्ड गेट टीचर्स के ट्रांसफर के डीपीसी कर रही है ना second grade की DPC कर रहे है ना व्याक्याता की कर रहे है ना और उच्छपडों की DPC कर रहे है पिछले 3 वर्ष से DPC pending है और जिसकी वज़ए से इसकूलों में सिचकों के पद खाली हैं, अधिकारियों के पद खाली हैं हमारा जो राहिस्तान सिच्छंग संग एक ही किरत है वो लंबे समय से मांग कर रहा है कि सरकार जल्द से जल्द DPC करें और इन रिक्त पदों को भरें पुरानी पैंसन सिच्छंग संग के लिए सभी संगठनों के लिए सभी करमचारियों के लिए ना केवल राहिस्तान के लिए यह पूरे देशवर का मामला है और विसेश कर राहिस्तान के लिए बहुत बड़ा मामला है राहिस्तान में गेलो सरकार ने पुरानी पैंसन है उसकी सरकार ने ये कहा है कि सरकार जो है आंदर प्रदेश मॉडल लागू करेगी राइस्तान से चक संग एक एकर चाता है कि आंदर प्रदेश मॉडल को डिनाई करता है और हम लोग एक अच्छा और जो पुरानी पैंसें स्कीम है उसको ही हम केवल चाहते हैं पुरानी पैंसें स्कीम और नई पैंसें स्कीम के बीच में जो आंदर मॉडल लेके आ रही है उसके पीछे सरकार की एक सोच है क्योंकि सरकार पूझी पतियों से चलती है अब करमचारी अपने पैसों का उपयोग कर रहे हैं और यही बात बिजनेसमेन को चुब रही है और यही बात सरकार को चुब रही है